हिमाचल के माननीय मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी का हम दिल से बहुत मान सम्मान करते हैं, मगर पिछले कल उन्होंने जो बयानबाजी मंडी जिला के करसोग में करी है, वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। जिस तरीके से उन्होंने वीरभद्र सिंह विकास मॉडल के बारे में उनके किए हुए कार्यों को पूरे तरीके से नकारने का जो प्रयास किया है, मैं समझता हूं कि वो हिमाचल प्रदेश की स्वस्थ लोकतंत्र परंपरा के बिल्कुल खिलाफ है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हिमाचल प्रदेश को अस्तित्व में लाने के बाद हमारे प्रथम मुख्यमंत्री डॉक्टर यशवंत परमार और उसके बाद सक्सेसिव कांग्रेस गवर्नमेंट्स का एक बहुत बड़ा योगदान हिमाचल प्रदेश में रहा है। वो किस मॉडल को हिमाचल प्रदेश में इंप्लीमेंट करने की बात करते हैं? जयराम विकास मॉडल, ऐसा मॉडल जिसमें उनके अधिकारियों के ऊपर कोई नियंत्रण नहीं है, ऐसा मॉडल जिसमें उनके वरिष्ठ अधिकारी जो है एक ओपन चिट्ठी राज्यपाल को लिखते हैं, मुख्यमंत्री को लिखते हैं कि मुख्यमंत्री कार्यालय का कोई नियंत्रण उनकी सरकार के ऊपर नहीं है, सुबह लिए हुए निर्णयों को शाम को वापस ले लिया जाता है। एक ऐसा मॉडल जिसमें आपका जो ड्रीम प्रोजेक्ट है, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, 5 साल के बाद उसकी एक ईंट का पत्थर आप मंडी के अंदर नहीं लगा पाए। एक ऐसा मॉडल जिसमें 65,000 करोड़ में से 45,000 करोड़ का ऋण लेने का खुशनसीबी आपकी सरकार को जाती है। क्या ऐसा मॉडल आप हिमाचल प्रदेश के अंदर लेना चाहते हैं? ये जो आपने कल बयानबाजी करी है, Mister Chief Minister, this shows your lust for power. ये आपका जो है बौखलाहट में दिया हुआ बयान है, जो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। हमको राजनीति में रहते हुए राजनीतिक लक्ष्मण रेखा को पार नहीं करना चाहिए और जिस तरीके से आपने पिछले कल ये बयानबाजी करी है, ये आपकी राजनीतिक बौखलाहट को दिखाता है और इस चीज को दर्शाता है कि सरकार और सत्ता आपके हाथ से जा रही है, इसलिए इस तरीके की बयानबाजी कर रहे हैं। We must honour the Congress governments in the state. We must honor the previous BJP governments in the state. Every chief minister, every minister has had a role to play in the state and the development of the, uh, the, the, the development story of Himachal Pradesh. We cannot write off anybody. That is not how governments function. That is not how the state functions. We have to take everybody along. सबका साथ, सबका विकास होना चाहिए। उस तरीके से हमको आगे बढ़ना चाहिए। मगर आप जिस मॉडल को हिमाचल प्रदेश के अंदर इंप्लीमेंट करने की बात करते हैं, वो मॉडल हिमाचल प्रदेश में सुबह लिए हुए निर्णयों को शाम को वापस लेता है। एक ऐसा मॉडल जिसमें ना बागवान आपसे खुश है, ना कर्मचारी आपसे खुश है, ना बेरोजगार युवा आपसे खुश है। इसलिए आप बौखलाहट में इस तरीके की जो बयानबाजी हिमाचल प्रदेश के अंदर कर रहे हैं, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। And as a youth of Himachal Pradesh, we We seriously condemn what you said yesterday and we request you to take back your words. अगर आपने अपने इन वचनों को, इन किए हुए बातों को वापस नहीं लिया, इसका बहुत बड़ा आपको जो है आने वाले समय में पॉलिटिकल सेटबैक लगेगा, बिकॉज ये परंपरा हिमाचल प्रदेश की नहीं है। हिमाचल प्रदेश में हमको पूर्व में रही सरकारों के द्वारा किए हुए कार्यों को भी उतना ही तवज्जो और रिस्पेक्ट देने की आवश्यकता है जितना अपने विजन को हिमाचल प्रदेश के अंदर आने वाले समय में ले जाने की आवश्यकता है। तो मेरा ये निवेदन रहेगा कि भविष्य में इस तरीके की टिप्पा टिप्पणी ना करें, ये हिमाचल प्रदेश के इंटरेस्ट में नहीं है। और जो लक्ष्मण रेखा को आप लांघने का प्रयास कर रहे हैं, उससे आपको कोई भी राजनीतिक लाभ नहीं मिलने वाला है। इसका स्पष्ट संदेश मैं आपको माननीय मुख्यमंत्री जी देना चाहता हूं। जय हिंद, जय हिमाचल।